नमस्कार मित्रों, गुरुकुल के इस व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं doctor Pankaj Kumar Mishra, associate professor Sanskrit, एक बार फिर से आप सब लोगों का स्वागत करता हूं। मित्रों, हम लोग मृच्छकटिकम् के चतुर्थ अंक के अवसान की ओर क्रमशः बढ़ते जा रहे हैं और उसी में आ, हम विदूषक के द्वारा जो वसंत सेना के महल है, सदन है, उसके अलग अलग प्रकोष्ठ का विवरण और वर्णन आ, समझ पा रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं और इसके माध्यम से उस काल के समाज को, उस काल जो लोगों के रहन सहन का स्तर है, हम उसको जानने की कोशिश कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं कि किस प्रकार मृच्छकटिकम् के कर्ता अर्थात नाटककार उस काल को हमारे इस काव्य के माध्यम से, नाट्य काव्य के माध्यम से हमारे सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। हम लोग पांचवें प्रकोष्ठ में पहुंचे हुए हैं विदूषक के साथ। विदूषक उस पांचवें प्रकोष्ठ, हम जिसे कह सकते हैं कि वो रसोई घर है, किचन है, उसका वर्णन हमारे सामने प्रस्तुत कर रहा है और उसी में उस किचन में विविध प्रकार की जो खुशबू है, हींग के हींग और तेल आदि के जो गंध हैं, उनके उनका अनुभव करते हुए ऐसा लग रहा है कि विदूषक की बुभुक्षा बढ़ती जा रही है। और पूरा आप सभी जानते हैं कि नाट्य साहित्य में जो विदूषक है, उस विदूषक को पेटू कह के हमारे सामने प्रेजेंट किया जाता है, अर्थात खाने पीने में उसकी रुचि बहुत अधिक है। इसी वर्णन के क्रम में वो कहते हैं कि अधिकम उत्सुकायते माम साध्यमान बहुविध भक्ष्य भोजन गंध, कि माम यानी मुझको, मुझ विदूषक को अधिकम उत्सुकायते, अत्यधिक उत्कंठित कर रहा है। क्या? कि साध्यमान पकाए जाते हुए बहुविध विविध प्रकार के, ढेर सारे प्रकारों के, डिफरेंट वैरायटीज भक्ष्य भोजन गंध, जो पकाए जाने वाले, पकाए जाने योग्य जो भोजन के गंध है, वो बरबस मुझे अपनी ओर खींचता चला आ रहा है। और अन्यत्र क्या देख रहे हैं कि अयम अपरः पटच्चरमिव हत हत पशु दर पेशिम धावती रूपी दारक।
रूपी दारक धावती। अब रूपी शब्द के कई अर्थ हैं, लेकिन इस विशेष संदर्भ में रूपी शब्द जो है कसाई जिसे कहते हैं, खटिक Sanskrit में यह शब्द भी प्रयोग आया है। अर्थात वो जो कि पशु आ, आ, को मार करके या उसके मांस को बेचने वाले मांस विक्रेता कह लें या उनके अंगों का जो व्यापार में किया जाने वाला उपयोग है, ऐसा उपयोग करने वाला जो है वह है रूपी दारक। और रूपी दारका यानी ऐसे कसाई के बच्चे, लड़के, बालक, धावती दौड़ रहा है। कैसे? कह रहा है कि पटच्चरमिव हत पशुदर पेशिम। अब इस चीज को जरा समझिए कि हत यानी मारे गए, पशुदर, पशु, पशु शब्द है और उदर शब्द है, दीर्घ संधि होकर के पशुदर बना, अर्थात जो पशु मारे गए पशु के जो उदर की जो मांसपेशी है, आप लोग सभी जानते हैं मांसपेशियाँ, उस मांसपेशी को लेकर के भाग रहे हैं कौन? उस कसाई के बच्चे। अब इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि ऐसा प्रतीत तो हो रहा है कि इस किचन में वेज और नॉन वेज दोनों प्रकार के भोजन है, क्योंकि अगर मारे गए पशुओं की मांसपेशी हो या चमड़े हो, उनको लेकर के अगर जा रहे हैं तो निसंदेह क्या है कि उसका संबंध किसी रूप में हम कह सकते हैं कि नॉनवेज से है, बनता होगा, उसी के बाद जो अवशिष्ट वस्तु है, तत्व है, उसको लेकर के वो जा रहे हैं। बहुविधाहार विकार मुपसाधयति सूपकार। देखिए, सूपकार का भी अर्थ होता है रसोईया, लेकिन सूप को अगर पर्टिकुलर पर्टिकुलर समझें तो सूप का एक अर्थ दाल होता है, तो सूपकार का एक अर्थ दाल बनाने वाला हो गया। लेकिन यहाँ पर एक समग्र रूप में सूपकार का मतलब है हम जिसको कहते हैं खाना बनाने वाला, ठीक है, ठीक है, इसलिए रसोईया शब्द है। तो बहुविध हर प्रकार के आहार विकारम, अर्थात विविध प्रकार के भोज्य के जो मिश्र साधन है उनको बना रहे हैं, उपसाधयति संपन्न कर रहे हैं सूपकार रसोइये। अर्थात जो रसोईया लोग हैं वो अलग अलग खाना बनाने में लीन है, निमग्न है। इस कमरे में अपने अपने खाने जो अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है रसोइयों को, वो रसोई उनको बना रहे हैं। और इस रूप में क्या कर रहे हैं वे? तो बध्यन्ते मोदकाः, लड्डू बाँध रहे हैं। देखिए, कोई अंतर नहीं है समाज में मित्रों। 1500 2000 वर्ष के बाद का समाज भी उसी तरह से है, क्योंकि आज भी लड्डू हाथों में लेकर के बांधे जाते हैं। बूंदी होती हैं, उनको रस में मिला करके पकड़ पकड़ के गोल गोल बनाए जा रहे हैं, और वही चित्र यहाँ उपस्थित किया जा रहा है मृच्छकटिकम् में भी, यानी इससे पूर्व भी लड्डू इसी प्रकार के बनाए जाते होंगे। तो बध्यन्ते मोदकाः पच्यन्ते अपूपकाः, पुए, अभी होली के क्षण में पुआ, मालपुआ आदि ऐसे प्रकार के जो विशेष अन्न है, भोज्य पदार्थ है, वो बनाए गए हैं। तो वहां पर भी क्या है, पुए बनाए जा रहे हैं, पकाए जा रहे हैं, तले जा रहे होंगे, तेल में छाने जा रहे होंगे। अब ये सारा दृश्य चित्र विदूषक के सामने उपस्थित है। विदूषक की सारी इंद्रियां उन गंधों से और उन बनखाद्य पदार्थों से जो है वो निश्चेष्ट हो चुकी है। निश्चेष्ट न कहे, जागृत हो चुकी है। विदूषक छटपटा रहा होगा, उसके मन में भोजन के प्रति एक लालसा बढ़ सी गई होगी, इसीलिए वह आत्म आत्मगतम कहता है। उसके मन में एक स्वर फूटता है, अपने आप से बात करते हुए कहता है, अपि इदानीम यह वर्धितम भुंक्ष्व। भाई यहां पर इन सारे चीजों को देखते हुए, इन सारे पदार्थों को ग्रहण करते हुए मेरा जो, मेरी जो बुभुक्षा है, जो मेरी जो खाने की इच्छा है, मेरी जो भूख है, वो वर्धितम बढ़ गई है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये हमें कहें कि भूंक्ष्व, कि आओ भाई विदूषक जी आइए सर यहां आर्य और आप ग्रहण करें, खाना खाएं, और इसीलिए ये पादोदकम लप्स्ये, और क्या है आप इस जो पैर को धोने वाले जल को ग्रहण करें। फिर एक समस्त परंपरा आ गई। प्राचीन काल में जब लोगों को निमंत्रित किया जाता था, न केवल प्राचीन काल में, आज भी जहां पर हम कुएं और नल के पानी का प्रयोग करते हैं, आज भी वहां जब किसी को आप निमंत्रण के लिए बुलाते हैं तो वहां सबसे पहले उनको निमंत्रण से, भोजन से पूर्व पानी जल देते हैं हाथ में, ताकि आप हाथ पैर धो लें। स्वच्छता, शुचिता, जो क्लीनलीनेस है उनको प्रकट किया जाता है। तो ये मन ही मन सोच रहा है विदूषक, कहीं ऐसा तो नहीं कि अब ये हमें कहेंगे कि सर ये जल लीजिए और भूख से ये भोजन खाइए क्योंकि आपका भूख बढ़ गया होगा। अस्तु, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। विदूषक की सोच यही है, तो विदूषक उस प्रकार अपने मन में सोचता है। फिर अचानक उस सोच से टूटते हुए अन्यतः अवलोक्य, दूसरी ओर देखता है और दूसरी ओर देखते हुए कहता है, देख करके कहता है कि इव इह गंधर्व अप्सरो गणैरिव विविधालंकार शोभितैः गणिका जनैः बंधुलैश्च यत् सत्यम स्वर्गायते इदम गेहम। इदम गेहम, यह घर, स्वर्गायते, स्वर्ग के समान प्रतीत हो रहा है, मानो स्वर्ग सा बन गया हो। यत् सत्यम, जो सत्य है, अर्थात विदूषक एक पूरी तरह से एक इंफेटिक फॉर्म में, एक जोरदार तरीके से कहते हैं कि यह सत्य है कि ये जो घर है ये स्वर्ग के समान प्रतीत हो रहा है। क्यों? तो कह रहा है इह यानी अस्मिन गृहे, अस्मिन गेहे, इस घर में गंधर्व अप्सरो गणैः, अर्थात गंधर्व और अप्सराएं जो कि स्वर्ग के सौंदर्य एक तत्व माने जाते हैं, अप्सराओं की सुंदरता से, गंधर्वों के संगीत आदि व्यापार से, विविधालंकार शोभित ही, विविध प्रकार के आभूषणों से, विविध प्रकार के रत्नों से सुशोभित गणिका जनैः, गणिकाओं के द्वारा, और बंधुलैश्च, और जो उनके साथ जो बंधुल है, अभी बंधुल की चर्चा आएगी उस समय उसकी व्याख्या करेंगे, पीछे भी चर्चा आई थी। तो ये जो गणिकाएं हैं तथा कथित जो वेश्याएं हैं, वे एक से एक सुंदर आभूषणों से युक्त हैं। वेश्याओं के, गणिकाओं के उन व्यापार में साथ देने के लिए बंधुल विद्यमान है। तो बंधुलों के साथ ये विविध प्रकार के अलंकारों से सुशोभित गणिका जनों की विद्यमानता के कारण ये पूरा का पूरा जो महल है वह स्वर्ग के समान प्रतीत होता है। अब बंधुल यहां पे गंधर्व के साथ और गणिका जन अप्सरा हो गया, तो जिस प्रकार गंधर्व और अप्सराओं से युक्त स्वर्ग लोक सुशोभित होता है, उसी प्रकार बंधुल और गणिका जनों से यह गृह सुशोभित हो रहा है। अब जब उन्होंने बंधुलों को देखा, बंधुल कोई एक व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है, यह प्रॉपर नाउन नहीं है, बंधुल यहां पर कॉमन नाउन है। एक विशेष प्रकार के लोग जिनको कि बंधुल कह के बुलाया जाता है। तो जैसे ही ये देखा तो वह पूछ बैठता है विदूषक कि भो, अर्थात अरियो चेटी, के यूयम बंधुला नाम। भाई बंधुल से ही पूछ बैठता है, अरे भाई बोलो कि ये तुम लोग, ये तुम बंधुल लोग कौन हो? In that sense what is your introduction, तुम कौन हो, तुम यहां क्या कर रहे हो, तुम्हारा क्या काम है, तुम्हारी क्या भूमिका है। मित्रों, ये बड़ा सुंदर एक देखेंगे कि किस प्रकार हमारा सामाजिक विकास होता है और इन बंधुओं की आइडेंटिटी क्या है, ये बड़ा ही एक रहस्य का विषय है। वयम खलु, हम लोग कौन हैं? पर गृह ललिताः परान्न पुष्टाः पर पुरुषैः जनिताः परांगनासु परधन निरता गुणेषु अवाच्या गज कलभा इव बंधुला ललाम। सारे विशेषण यहां पर कह रहे परगृह ललिता, दूसरे के घरों में पालित पोषित, अर्थात मेरा कोई अपना घर नहीं है। जन्म के बाद से ही हमारा जो लालन पालन, जो पोषण है, वो किसी अन्य घर में हुआ है। परान्न पुष्टा, दूसरे के अन्न से ही हम लोग पुष्ट है, अर्थात हमें अपना खाद्य, अपना कोई ऐसा हमारा अधिकार नहीं है कि हम अपने अन्न को उपजाएं, अपना खाना बनाएं और अपना भोजन ग्रहण करें। नहीं, जिसने जो दे दिया, जिस पराये व्यक्ति ने, जिस पराये ने हमें जो कुछ दे दिया, उसी अन्न को ग्रहण करके हम लोग यहां पर हृष्ट पुष्ट अपने जीवन को बिता रहे हैं।
पर पुरुषैः जनिता परांगनाशु, ये लाइन सविशेष ध्यान देने योग्य है, योग्य है यह विशेषण कि परांगनाशु अर्थात दूसरी स्त्रियों से पर पुरुषैः पर पुरुषों के द्वारा जनिता हमारा जन्म हुआ है। एक सबसे पहली बात तो यहाँ पर परांगनासु शब्द जो है यह उचित नहीं है, क्योंकि जो भी अंगना, जो भी स्त्री अपनी संतति को जन्म देती है वो पराई नहीं होती। इस चीज को ध्यान रखिएगा। यानी बंधुल को भी यदि किसी ने जन्म दिया है तो जो जन्म देने वाली माता है वो परांगना नहीं होगी। लेकिन जब यहाँ पर यह शब्द प्रयोग किया गया है तो यह विवेचन का विषय बन जाता है। अर्थात इनको यह भी ज्ञात नहीं है कि मेरा पालन पोषण तो यहाँ हो रहा है, लेकिन मुझे किस माता ने जन्म दिया है। अर्थात यदि मैं वसंत सेना के घर में रह रहा हूँ, अन्य गणिकाओं के साथ मैं रह रहा हूँ, लेकिन इनमें से कोई मेरी माता नहीं है, मेरी माता कोई और है, इसलिए परांगनासु जनिता है। और क्या परपुरुष है, दूसरे पुरुष के द्वारा, यानी पिता भी अज्ञात है, यानी मेरी माता कौन है, मेरे पिता कौन है, यह नहीं जानने वाले हम बंधुल लोग हैं। और देखिए, जो एक अगर हम यहाँ से विषय को ग्रहण करें तो वर्णों में जिस प्रकार जातियों का प्रवेश हुआ है वो यहीं से हम देख पाते हैं, समझ पाते हैं। इसका यह मतलब नहीं कि मृच्छकटिकम् काल से, बल्कि इस व्यवस्था से। और यह मृच्छकटिकम् काल में वर्णित प्रथम व्यवस्था नहीं है, क्योंकि इसे वसंत सेना से पूर्व भी छठी शताब्दी के आसपास में हम लोग आम्रपाली, हम लोग चित्रलेखा, ऐसे जो गणिकाएँ हैं, विशिष्ट गणिकाएँ हैं, उनकी चर्चा सुनते चले आते हैं। और अगर आम्रपाली छठी शताब्दी की अत्यधिक प्रसिद्ध गणिका थी तो उनके उस महल में भी अन्य गणिकाएँ होंगी और अन्य बंधुल होंगे। तो चूँकि बंधुल पुरुष हैं तो स्वाभाविक है इनके भी संबंध होंगे और उनके संबंधों से बनने वाले भी जो पुत्र पुत्रियाँ होती होंगी उनको समाज में किसी विशिष्ट प्रकार का ना तो अधिकार था, ना कर्तव्य था, ना प्रतिष्ठा थी, ना परिचय था। तो ऐसे जो अप्रतिष्ठा और परिचय रहित जो ये व्यक्ति हैं समाज के, उपेक्षित व्यक्ति हैं समाज के, उनका पालन पोषण इस वसंत सेना के विशाल भवन में हो रहा है और वहाँ पर ये बंधुल लोग किसी न किसी कार्य में लीन हैं।
सामान्य है जिनका कोई माता पिता नहीं, आज की भाषा में अनाथ कह लें। लेकिन जो जाति परंपरा है मित्रों, समाज में जब आइडेंटिटी नहीं मिलती लोगों को, जो अवैध संततियाँ होती हैं, जब समाज उसे स्वीकार नहीं करता तो हम उनको एक अवमानना के रूप में कोई एक नाम दे देते हैं और वही नाम उनके जाति रूप में चल पड़ती है उनके कार्यों को देखते हुए। खैर, अभी हम लोगों ने केवल पुरुषयः जनिताः परांगनासु इसको देखा है, परधन निरता, और कह रहे परधन निरत अर्थात दूसरे के धनों से भी लीन, सॉरी रहित। हमारा अपना कोई धन नहीं है, अगर दूसरे के जो धन है उन धनों पर मेरा अधिकार नहीं है, इसलिए परधन निरत हैं हम लोग। और गुणेशु अवाच्या, और गुणों में न कहे जाने योग्य है, अर्थात हमारे कोई गुण होते ही नहीं है, तदनुसार हम निर्गुण होते हैं। अर्थात यद्यपि हमारे में कई अन्य गुण हो सकते हैं, लेकिन समाज में मुझे स्वीकृति नहीं है, इसलिए मेरे गुण का जो है वो आख्यान नहीं किया जाता और हम लोग गुण रहित तो होते हैं। सामाजिक विमर्श देखिए, पूरी तरह से आइडेंटिटी लेस एक वर्ग है, क्योंकि देखिए बहुवचन है तो कोई एक नहीं होगा, दो नहीं होगा, तीन नहीं होगा, कई होंगे। और ऐसे वसंत सेनाओं की कमी नहीं होगी उस परंपरा में जिसके यहाँ पर घर पर इस प्रकार के बंधुल नहीं होते होंगे, अवैध संततियाँ नहीं होती होंगी, विदाउट आइडेंटिटी लोग नहीं रहते होंगे। और वही जब संख्या में वृद्धि को प्राप्त होती है तो एक विशिष्ट जाति, एक विशिष्ट वर्ग उत्पन्न होता है। खैर, विदूषक ने सुन करके इस पर कोई विशिष्ट ध्यान नहीं दिया। एक होता है कि जिस प्रकार विदूषक ने एक छोटी सी छोटी सूक्ष्म से सूक्ष्म वस्तुओं की ओर ध्यान दिया है, चाहे वो वीणा हो, चाहे वो मंजीरे हो, चाहे वो विविध प्रकार के रत्न हो, यहाँ तक कि पशु के मांसपेशी को कैरी करने वाले लोगों तक को उसने रिकॉग्नाइज किया, लेकिन विदूषक ने बंधुल को रिकॉग्नाइज नहीं किया। बस केवल इतना कि तुम लोग कौन हो, उसको परिचय पूछ करके उस पर किसी भी विशिष्ट प्रकार की प्रतिक्रिया नहीं दी है। विदूषक ने नहीं, नाटककार ने विदूषक और बंधुल के बीच में किसी भी प्रकार का संवाद नहीं कायम किया। इसका अर्थ है कि ये बंधुल लोग संवाद के योग्य भी नहीं थे, अन्य लोगों की दृष्टि में उनसे बात भी नहीं करता विदूषक।
हम काव्य पक्ष को समझने की कोशिश कर रहे हैं, काव्य में वर्णित समाज को जानने की कोशिश कर रहे हैं। ये उपमा अलंकार, अर्थांतर न्यास अलंकार आदि विशिष्ट रूप में आप अपने ग्रंथ में, अपने पुस्तक में पाते होंगे, लेकिन इस प्रकार का सामाजिक विमर्श हमारे पुस्तकों में लिखा नहीं होता। अस्तु, विदूषक चेटी से कहता है कि भाई आदेशतु भवती, हे चेटी महोदया, आप मुझे आदेश करें कि अब आगे क्या करना है। तो कहते हैं एतु एतु आर्य इमं षष्ठम प्रकोष्ठम, आइए आइए आर्य, चिंता मत कीजिए, आइए ये देखिए, ये छठा कमरा है, ये सिक्स्थ एक चैम्बर है, क्वार्टर है, आए और प्रवेश करें, आइए देखिए यहां पर क्या है। विदूषक प्रवेश करके देखता है और देखते हुए कहता है आश्चर्यम भोह, अरे वाह आश्चर्य है। यहापि षष्ठे प्रकोष्ठे अमूनि तावत सुवर्ण रत्नानाम कर्म तोरणानि। अब एक ऐसी जगह पे आ गए जहां पर मानो बहुमूल्य आभूषण, बहुमूल्य धातुएं, सोना चांदी हीरे जवाहरात आदि जो इस प्रकार की चीजें हैं, और श्रृंगार प्रसाधन के लिए जो आभूषण जहां बने बनाए जाते हैं, अब टाइप ऑफ कह सकते हैं कि ये अलंकार गृह यानी जो ज्वेलरी शॉप टाइप का एक है जहां पे ज्वेलरी ज्वेलरीज का निर्माण हो रहा है। और कहता है कि देखिए कि यहां भी षष्ठे प्रकोष्ठे, इस छठे कमरे में अमूनि तावत सुवर्ण, देखिए अमूनि हम क्या ले लेंगे, कर्म तोरणानि, ये कर्म के तोरण, तोरण कहते हैं जिसे झालर कहते हैं, हम आप सजाते हैं ना घर द्वार, अभी दिवाली आती है तो वहां पर हम आ, लगा देते हैं तोरण द्वार आदि लगाते हैं, पत्ते, आम के पत्ते, अशोक के वृक्ष के पत्ते आदि टांग देते हैं रस्सियों में बांध करके, फूलों की लड़ियां बना करके, गेंदे आदि की फूलों की लड़ियां बना करके सुशोभित करते हैं अपने गृह द्वार को, तो उसको तोरण कहते हैं। तो भाई जिनकी जो अवस्था है, जिनका जो संपत्तिगत सामर्थ्य है, तदनुसार उनके कर्म तोरण भी होते हैं। ये एक चीज ध्यान देने योग्य है, तदनुसार उनके कर्म तोरण होते हैं। आम आदमी आम के पत्तों से काम चला लेते हैं, थोड़ा सा अधिक पैसा होता है तो बाजार से फूलों की लड़ियां और आजकल वो खरीद कर ले आते हैं, लेकिन जिनके पास पैसे ही पैसे हैं, संपत्ति ही संपत्ति है, वे सोने चांदी की लड़ियां टांगते हैं। और यहां देखिए तभी कह रहा है सुवर्ण रत्नानाम, सुवर्ण यानी सोना और रत्नों से जटित नील रत्न विनिक्षिप्त, कह रहा है कि नील रत्न विनिक्षिप्त अर्थात नीलम रत्न से जटित निगडित, इंद्रायुधस्थमिव, इंद्रायुधस्थानमिव। अब इंद्र का आयुध क्या है? धनुष, तो इंद्र धनुष की तरह। अब इंद्रधनुष तो हमारी आकृति है रेनबो, लेकिन हम यहां पे इंद्रधनुष का अर्थ रेनबो नहीं लेंगे, बल्कि हम इंद्रधनुष का अर्थ लेंगे विविध रंग, नौ के नौ प्रकार के रंग, सात सॉरी सात के सात प्रकार के रंग।
अर्थात बहुरंगी जो सोने के रत्न में नीलमणि जटित हैं और भी कई विशिष्ट प्रकार के रत्न उसमें जटित हैं, तो ऐसे सप्त रत्नों से जटित सुवर्णों की लड़ियाँ ये देखो यहाँ दिखाई पड़ रहे हैं इस छठे कमरे में। और आगे क्या, वैदूर्य, मौक्तिक प्रवाल, प्रवालक, पुष्परागेंद्र नील करके तरक, पद्मराग मरकत प्रभृतीन रत्न विशेषानन्योन्यम विचारयन्ते शिल्पिनः। देखिए शिल्पी आ गया, अर्थात हम जिसे सुवर्णकार कहेंगे, हालाँकि शिल्पी तो आर्किटेक्चर को कहा जाता है, आर्किटेक्ट को कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर भी वही शिल्पी होगा। शिल्पी यानी ऐसे कला से पूर्ण कार्य को करने वाले को शिल्पी कहते हैं। उस दृष्टि से कवि भी शिल्पी होते हैं। तो देखिए क्या बताया जा रहा है कि वैदुर्य, वैदूर्य एक विशिष्ट प्रकार के रत्न है। मौक्तिक मोनी, सॉरी मोती, प्रवाल जिसे हम मूँगा कहते हैं, जो मूँगा उसमें शीप के भीतर होता है, सीप के भीतर, पुष्पराग, इंद्रनील, करकेतर, पद्मराग, मरकत आदि ये विशेष रत्न हैं। खास करके जो पत्थरों को जानने वाले होते हैं, हम हाथों में अंगूठी आदि पहनने के लिए विशिष्ट प्रकार के नीलम, पुखराज आदि जो है ये ऐसे ऐसे पत्थरों को जानते हैं, तो मानो वो उसी प्रकार के विशिष्ट बहुमूल्य पत्थर हैं। तो ऐसे पत्थरों के ऐसे रत्न विशेषों से को अन्योन्यम विचारयन्ति शिल्पिनः, अर्थात एक एक रत्न को परस्पर देख करके शिल्पी लोग उसकी परीक्षा कर रहे हैं, उसका विश्लेषण कर रहे हैं, उनकी स्टडी कर रहे हैं। विचारयन्ति शिल्पिनः, शिल्पीगण विचार कर रहे हैं, अर्थात उनके वैशिष्ट्य को समझ रहे हैं, उनकी न्यूनता को, उनकी हीनता को, उनकी क्षीणता को, उनकी बहुमूल्यता का विश्लेषण यहाँ पर कविगण कर रहे हैं। बध्यन्ते जातक रूपैः माणिक्यानि, जात रूप कहते हैं यहाँ पर सोना, है ना। तो कह रहा है कि सोनो सो, सोने में माणिक्यानि बध्यन्ते, जो माणिक्य है, मणिमाणिक्य है, उनको गूंथा जा रहा है, बांधा जा रहा है। घट्यन्ते सुवर्णालंकारा, सोने के आभूषण बनाए जा रहे हैं। रक्त सूत्रे प्रत्यन्ते मौक्तिका भरणानि, और जो लाल धागे हैं उनमें मोतियों के जो आभूषण है, मोती से जो बने आभूषण हैं, वे गथे जा रहे हैं, वो बांधे जा रहे हैं। समाज में कोई अंतर नहीं है। आज भी हमारे यहाँ शुभ मंगल आदि कार्यों में जो लाल धागे होते हैं, उन्हीं लाल धागों में आभूषण बांधे जाते हैं। घृष्यन्ते धीरम वैदुर्याणि, जो वैदुर्य जो है उनको घिसे जा रहे हैं धैर्यपूर्वक, अर्थात धैर्यपूर्वक से यहाँ पे ध्यान रखेंगे, ऐसा नहीं कि ऐसे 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 फास्ट घसे जा रहे हैं, अर्थात एकदम ध्यान पूर्वक देख देख करके वैदूर्य को घिसे जा रहे हैं कि किस एंगल पे कितना घिसना है, किस प्रकार उसमें शाइनिंग आएगी और किस प्रकार उसका शेप बनेगा। छिद्यंते शंखा, शंख काटे जा रहे हैं। अब जब शंख काटे जा रहे हैं कह रहे हैं तो इसका यह मतलब नहीं है कि जो शंख जो फूंकने वाले होते हैं उनको दो भागों में बांटा जा रहा है, बल्कि इनके कई अर्थ होते हैं। एक अर्थ तो यह हुआ कि जो शंख समुद्र से प्राप्त होते हैं वो अविकसित है तो उस शंख को परिष्कृत किया जा रहा है। और दूसरा शंख जिसे हम सीपी कहते हैं, उन सीपी को काट काट करके डिफरेंट डिफरेंट शेप में, डिफरेंट डिफरेंट साइज में उनको काटा जा रहा है। तो दोनों प्रकार से यहां शंख का अर्थ है। जो नहीं अर्थ है वह यह है कि जो फूंकने वाले शंख है वे काटे जा रहे हैं, अर्थात क्योंकि शंख काटे नहीं जाते इस दृष्टि से। शानैर घृष्यन्ते प्रवालका, शान एक विशिष्ट प्रकार का पत्थर है जो बड़े बड़े हथियार, तलवार, चाकू आदि, आज भी आप देखे होंगे कि हमारी गलियों में साइकिल पे लेकर के एक घिरनी की तरह घूमने वाले पत्थर होते हैं जिसपे चाकू या इस तरह की कोई चीजें हैं जिनमें घिस करके धार किए जाते हैं, उनको शान कहते हैं। एक विशिष्ट प्रकार का पत्थर जिसपे घिसने से तेज धार बनते हैं। लेकिन यहां पर तेज धार नहीं करना है, उसी पत्थर पर प्रवालक यानी जो मूंगे हैं वो मूंगे घसे जा रहे हैं। वो इसलिए घसे जा रहे होंगे कि मूंगों में एक प्रकाश हो, एक लाइट हो, एक शाइनिंग एक आए। शोष्यन्ते आर्द्र कुंकुम प्रस्तराह, जो कुमकुम के घिसे जाने से जो गीले पत्थर हैं, जिसे हम आजकल सिलवट्टा कहते हैं, वे सुखाए जा रहे हैं। अर्थात उससे पूर्व चंदन आदि, कुमकुम आदि घिसे गए होंगे, आलेपन आदि के लिए तत्व बनाए गए होंगे, तो उनको घिसे जा रहे हैं। सार्यते कस्तूरी का, कस्तूरी भी जो है उनको भी साफ किया जा रहा है। और विशेषेण घृष्यते चंदन रसा, भी चंदन की चर्चा की कि खास करके ऐसे अवसरों पर या इस कमरे में या इस जगह पे चंदन घिसे जा रहे हैं। चंदन का रस से मतलब यही है कि वही चंदन को गीला किया जाना। आप लोग सभी जानते हैं कि चंदन की लकड़ी होती है, उस चंदन की लकड़ियों को घिसा जाता है और घिसने के बाद जो वो तत्व होते हैं, गीले तत्व, उसी को हम अपने माथे पर टीके की तरह लगाते हैं, आलक्तक की तरह लगाते हैं, और वही चंदन जो है सर्वत्र खुशबू प्रदान करता है। तो इस प्रकार मानो वो भी हमारे शारीरिक परिष्कार के लिए, शारीरिक संस्कार के लिए वह एक विशेष तत्व होता है। पुराने जमाने का जिसे आप कह सकते हैं डिओडोरेंट है। संयोज्यन्ते गंध मुक्तयः, और जो गंध को छोड़ने वाले जो हैं तत्व जो है उनका संयोजन किया जा रहा है। दीयते गणिका कामुकयोः सकर्पूरम तांबूलम। अब पुनः एक विशिष्ट, क्योंकि देखिए वर्णन हो रहा है गणिका गृह का, वसंत सेना के घर का, और वसंत सेना का घर जो है वो वेश्याओं का जिसे कहते हैं घर है, जहां पर लोगों का गमनागमन जो है, जिसे हम आम भाषा में आवागमन कहते हैं, आवागमन शब्द शुद्ध नहीं है, वो गमनागमन होता है। तो जो उन उस वहां पर जो गमनागमन हो गमनागमन होगा लोगों का, वो किस लिए होगा? वो गणिका मिलन के लिए होता है। और गणिका मिलन के लिए कौन आता है? तो उसी के लिए शब्द प्रयोग है कामुक व्यक्ति। यानी गणिका और कामुक व्यक्ति एक साथ बैठे हैं, अर्थात गणिका और गणिका से मिलने के लिए जो आने वाला व्यक्ति है वो दोनों एक साथ बैठे हैं। और वहां पर एक खुशबू आदि के लिए सकरपूरम, कर्पूर जल रहा होगा, रूम में खुशबू होगी, और तांबूलम, उनको तांबूल दिया जा रहा है। देखिए तांबूल तो आज हम पान को कहते हैं नहीं, लेकिन तांबूल शब्द का अर्थ है माउथ फ्रेशनर। सौंफ हो, इलायची हो, लौंग हो, पान हो, और मुंह में खुशबू करने वाले सुपारी हो, ऐसे जो तत्व होते हैं उनको हम समग्रता में तांबूल कहते हैं। तो इस प्रकार यह क्या है कि ऐसे लोगों को तांबूल दिए जा रहे हैं। अवलोक्यते सकटाक्षम, और वो जो गणिकाएं हैं वो कटाक्ष पूर्वक उन पुरुषों को देख रही हैं। प्रवर्तते हासः, और हास जो है हंसी मजाक उन लोगों के बीच में हो रहा है। मित्रों ये छठा गृह है, छठे कमरे में हम पहुंचे हैं। हमारे पास दो कमरे और बचे हैं और उन दो कमरों की भी हम यात्रा करेंगे कि वसंत सेना सदन का वो दोनों कक्ष कैसा है। मृच्छकटिकम् का चतुर्थ अंक घटना की दृष्टि से अरोचक, लेकिन वर्णन की दृष्टि से सर्वथा रोचक। आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।